हम सभी JEE 2024 की तैयारी जल्द ही शुरू करने वाले हैं और हम मिलके बहुत ही मचाने वाले हैं। ये सबसे अच्छा है। पर्सनल गाइडेंस चाहिए, मेंटरशिप चाहिए, प्रॉपर डाउट सॉल्विंग चाहिए, हाई क्वालिटी कोर्स चाहिए, तो that it will be the best you can get. Droppers के लिए बहुत ही स्पेसिफिक, बहुत ही अमेजिंग कोर्स है। आप सभी का आपका सेशन शुरू करते हैं। तो शुरू करें क्या? तो बच्चों सबसे पहले लेके भगवान का नाम, लेके प्रभु का नाम, जय श्री राम, हर हर महादेव। एंड आप अगर अदर रिलीजन से बिलोंग करते हैं तो आप अपने भगवान को याद कर सकते हैं। एंड लेके प्रभु का नाम आज का सेशन शुरू करते हैं फुल जोश में। सो बच्चों, हाउस द जोश? Yes, hoping that the जोश is very very high, क्योंकि मिलके हम लोग जो हमारा मिलके जो हमारा एक ड्रीम है उसको हम अचीव करने वाले हैं। बच्चों सबसे पहले एक बात बताओ आप सभी, आ, मैंने भी आप सभी को ये बात पता होगी कि मैं भी एज अ ड्रॉपर ही तैयारी किया था। आपको पता है बात? ट्वेल्थ क्लास में I couldn't crack IIT JEE in the first attempt. क्या आपको ये बात पता है? तो क्या आपको ये पता है कि 13 में I got into, then 13 में मैंने आईआईटी क्रैक किया एंड इन 2006 और उसके बाद I got into IIT Roorkee. ये आपको पता है कि सभी को बच्चों को? यस। तो मैं एक ड्रॉपर की इस समय की जो थॉट प्रोसेस है वो समझ सकता हूँ। सबसे पहली शंका हमें ये होती है कि क्या मैं कर पाऊंगा। किस किस को ये शक है, किस किस को इस बात का डर है कि कहीं मैं अच्छा नहीं कर पाया तो, कहीं ये साल व्यर्थ हो गया तो, किस किस बच्चों को अभी भी ये फियर है? ये जल्दी से बताइए कमेंट सेक्शन में। बच्चों मैं सभी को जानता हूँ क्योंकि मैं खुद ऐसे ड्रॉपर जब तैयारी कर रहा था तो बहुत सारी शंका मुझे भी थी कि यार क्या मैं अच्छा कर पाऊंगा, कहीं अगले साल अच्छा नहीं हुआ तो। इस तरह का फेलियर का डर बहुत ज्यादा रहता है हमारे दिमाग में। तो किस किस स्टूडेंट को डर है, ऑनेस्टली बताइएगा कमेंट सेक्शन में, किस किस को ये डर है, जल्दी से बताइए। सभी बच्चे जो जो सेशन में आते जा रहे हैं, लाइक तो करते ही रहिएगा और ये बात का जवाब दीजिए सभी के सभी। मैं जानता हूं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को इस बात का डर रहता है। देखिए जोश भी है लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं डर रहता है क्योंकि ट्वेल्थ में के साथ साथ हम इतना अच्छा नहीं कर पाए या एक बार ड्रॉप करके हम अच्छा नहीं कर पाए। मैं जानता हूं कई बच्चे सेकंड ड्रॉपर्स भी इसमें होंगे। तो शंका सबसे बड़ी ये होती है कि मैं अच्छा कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा। तो यार पता है जब मेरे साथ ये सवाल था, ये डाउट मुझे भी था, ये डाउट मुझे भी था। अब इसका जवाब मुझे क्या मिला? इसका जवाब मुझे ये मिला कि सबसे पहला सवाल मैंने खुद से पूछा, जो आपको भी अभी खुद से पूछना है, सभी को खुद से पूछना है, जो बच्चे इस सेशन को बाद में देखने वाले हैं उनको भी कमेंट सेक्शन में इस बात का जवाब देना है कि बच्चों सबसे पहले मैंने खुद से पूछा कि क्या मैं पूरी जान लगाने के लिए, हार्डवर्क करने के लिए तैयार हूं, सही में तैयार हूं, क्या मैं कंसिस्टेंट रहूंगा? क्योंकि मुझे पता था कि ट्वेल्थ क्लास में मैंने कई तरह की मक्कारियां की थी, कई जगह डिस्ट्रैक्टेड भी रहा था, बहुत सारा मटेरियल में फंस गया था, रिवीजन नहीं किया था, डिस्ट्रैक्शन भी बहुत तरह के, आप सभी जानते हो। तो इस तरह की गलतियां मुझसे हुई थी। तो सबसे पहले मैंने पहचाना कि मुझसे गलतियां कौन-कौन सी हुई हैं और क्या मैं इस बार भी वही गलतियां दोहराऊंगा। मेरे दिमाग में आया कि नहीं यार, मैं इस बार तो ये गलतियां नहीं करने वाला और मैं इस बार जी जान से मेहनत करने वाला हूं। तो आप में से कौन-कौन बच्चा ऐसा है जो जी जान से मेहनत करने के लिए तैयार है अभी से लेके मई एंड तक, नेक्स्ट ईयर 2024 के मई एंड तक कौन-कौन बच्चा ऐसा है जो पूरी जान लगाने के लिए तैयार है?
तो पहला सवाल मैंने खुद से ये पूछा था और मेरी अंतरात्मा से आवाज आई थी कि यस यार, मुझे खुद को एक चांस देना है, नहीं तो जिंदगी भर मैं रिग्रेट करता रहूंगा क्योंकि आ, कि मैंने खुद को चांस नहीं दिया था और मैं एक सब स्टैंडर्ड कॉलेज से पढ़ रहा हूँ, राइट। तो मुझे खुद को चांस देना था। तो सबसे पहले अब आप सभी ने डिसाइड कर लिया है कि ड्रॉप करके तैयारी करना है, तो बच्चों ये जो मेंटल बैरियर है, ये जो डर है, दिमाग से निकाल दीजिए, क्योंकि अगर आप हार्ड वर्क करेंगे और वो हार्ड वर्क अगर सही डायरेक्शन में होगा तो ये बताइए वर्क डन होगा कि नहीं होगा? आप सभी जानते हैं when the force is applied in the right direction result आता है कि नहीं आता है। यानी फोर्स भी जरूरी है और डायरेक्शन भी जरूरी है। अब एक बात बताइए, क्या आप फोर्स लगाने को तैयार हैं बच्चों? सभी के सभी कमेंट सेक्शन में बताइए, are you ready to give your best? Yes बच्चों। अब बात आती है, तो ये मैंने पहला सवाल खुद से पूछा था। सेकंड मेरे पास सवाल ये था कि चलो ठीक है, मैं हार्ड वर्क करने के लिए तैयार हूं तो रिजल्ट तो आएगा, लेकिन उसकी डायरेक्शन भी सही होनी चाहिए। अब दिक्कत कहां आती है? खुद से प्लानिंग करने में। अगर हम खुद से प्लानिंग करेंगे अपने लिए तो हमने जो पहले गलतियां की थी वही गलतियां दोबारा से हो जाएंगी। खुद से प्लानिंग प्रॉपर होती नहीं। इसीलिए ड्रॉप ईयर में सबसे अधिक जरूरत जिस चीज की होती है बच्चों, वो होती है प्रैक्टिस की, वो होती है रिवीजन की, और उसके अलावा सबसे बड़ी जरूरत होती है हमें गाइडेंस की, क्योंकि हर बच्चे का लेवल अलग अलग है। मैं जानता हूं आप में से कई स्टूडेंट ऐसे हैं जो जिन्होंने अभी सिर्फ बोर्ड लेवल तक पढ़ा है, कई बच्चे ऐसे हैं जिनका बेसिक भी अभी तक अच्छा नहीं है, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने जेईई मेन में अच्छा फोड़ा है लेकिन अब वो एडवांस्ड पे फोकस करना चाहते हैं। तो आप अलग अलग तरह के स्टूडेंट हैं, मैं जानता हूं, इसलिए हर स्टूडेंट के लिए प्लानिंग क्या होती है, अलग होती है। यानी अगला जो रोल होता है फोर्स के साथ वो होता है डायरेक्शन का, और डायरेक्शन जो है बच्चों वो आपको सही कोर्स से मिलती है, जो आपको वॉरियर एंड एकलव्य बैच में मिलने वाली है। बच्चों आप सभी को बताना चाहता हूं, एकलव्य बैच मेनली फोकस्ड है जेईई मेन के लिए, it is for JEE main 2024, and warrior जो बैच है वो JEE main as well as advanced के लिए है। आपकी फोर्स को सही डायरेक्शन देने के लिए warrior batch and exclusive and हमारा जो एकलव्य बैच है ये हमने इसी बेसिस पे डिजाइन किया है, ताकि आप सभी जो अपनी मंजिल है, जो आपका ड्रीम कॉलेज है, वो ज़रूर अचीव कर सकें। क्योंकि आपकी फीलिंग्स को मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ, जो कमियां हैं उसको भी अच्छे से जानता हूँ, और ड्रॉपर्स की कुछ ऐसी मिस्टेक्स होती हैं जो अगर आप सारी बातें फॉलो करते हैं जो मैं आपको गाइड करने वाला हूँ इस पर्टिकुलर बैच में, जो मेंटरशिप देने वाला हूँ, आप सभी वो गलतियां नहीं करोगे और आपके सिलेक्शन के, आपकी अच्छी रैंक के चांसेस बहुत हाई हो जाएंगे। तो बच्चों क्या आपका जोश हाई है? Yes, are you ready to work hard? उसको स्मार्ट बनाने के लिए हम लोग हैं। ओके बच्चों, तो आप सभी के लिए आज अगेन मैं बोलना चाहूंगा कि सस्ता बिल्कुल नहीं है, लेकिन सबसे अच्छा है, क्योंकि इन द ड्रॉप ईयर किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, सबसे ज़रूरी होता है हमारे लिए सिलेबस कंप्लीशन टाइमली करना, रिवीजन करना, और सबसे खास बात बहुत सारे क्वेश्चंस करना। जस्ट इमेजिन अगर एवरी सिंगल डे आप अराउंड हंड्रेड क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते हो, वो भी हाई क्वालिटी हंड्रेड क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते हो, तो लगभग अगले छह महीने में बच्चों आप कितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लोगे? देखते हैं कौन इसका जवाब जल्दी से कमेंट सेक्शन में देता है।
एवरीवन जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए सभी के सभी। यस तो यार देखो, अगर आप 100 क्वेश्चंस एवरी डे करते हो तो लगभग 3000 क्वेश्चंस आप एक महीने में कर सकते हो, यानी लगभग 18,000 सवाल आप अटेम्प्ट कर सकते हो। अब आप खुद सोचिए, अगर आप ओवरऑल JEE मेन से पहले आप 10,000 भी सवाल कर लेते हो, बाकी छोड़ो, अगर आप 10,000 भी हाई क्वालिटी क्वेश्चंस कर लेते हो तो ये बताओ क्या आपकी रैंक को कोई रोक सकता है? क्या आपकी रैंक को कोई रोक सकता है? क्या आपके सिलेक्शन को कोई रोक सकता है? जल्दी से बताइए कमेंट सेक्शन में एवरीवन। नहीं रोक सकता, ठीक है, आपको कोई नहीं रोक सकता बच्चों। अब सवाल यह आता है कि यार ये बात तो कोई भी बच्चा कर ले, आराम से प्रैक्टिस करे और you know, बढ़िया 10,000 सवाल कर ले और काम बन जाए, तो सभी कर क्यों नहीं पाते? सबसे पहले लैक ऑफ हार्डवर्क। दूसरी बात, सेकंड रीजन जो सबसे बड़ा होता है बच्चों, वो ये होता है कि जहां पे भी वो पढ़ते हैं, ज़्यादातर ड्रॉपर बैचेस में क्या होता है, थ्योरी पे इतना ध्यान दिया जाता है या पहले आ, तीन चार महीने इतना स्लो पढ़ाया जाता है कि प्रॉब्लम प्रैक्टिस पे फोकस बहुत ही कम होता है। और जब हम प्रॉब्लम प्रैक्टिस क्लास में नहीं करेंगे तो आप ही बताओ, जब क्लास में प्रॉब्लम प्रैक्टिस ज़्यादा नहीं होगी तो क्या घर में हमसे सॉल्व हो पाएंगे? जब तक हम एक टीचर को देख नहीं पाते, जब तक हम देखते नहीं कि सर ने कैसे सॉल्व किया, कैसे उनने एमसीक्यू को सॉल्व किया है, क्या अप्रोच है, क्या हमारी प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच बन पाती है? यस और नो? जल्दी से बताइए सभी के सभी बच्चों कमेंट सेक्शन में एवरीवन। नहीं बन पाती है, तब तक हमारी प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच नहीं बन पाती है, है ना। तो यही सबसे बड़ा डिफरेंस होता है कि यहाँ पे वॉरियर एंड एक्सक्लूसिव बैच में आपको थ्योरी तो कराई ही जाएगी, लेकिन सबसे ज्यादा बहुत ही खास तौर पे आप सभी को जो प्रॉब्लम सॉल्विंग है उस पर बहुत इंटेंस फोकस कराया जाएगा। कैसे कराया जाएगा वो भी मैं बताऊंगा। दूसरी ज़रूरत जो हमें होती है बच्चों, वो पर्सनलाइज प्लान की होती है। तो चलिए अब मैं एक एक करके सारी बातें आपको बता देता हूं। चलिए बच्चों, let us start. So hoping that the जोश is very high and जो जो बच्चा सेशन में अब भी आता जा रहा है, जो नए बच्चे अभी आए हैं बच्चों, make sure you hit the like button for your dream college. Yes, चलो बच्चों, तो hereby I am introducing you uh, one of the best online batch for droppers and uh, it is a one-stop solution for droppers. इसमें बच्चों uh, it is Eklavya exclusive phase 2. Phase two जो है ये JEE main 2024 के लिए फोकस्ड है, हाईली रेलेवेंट है और JEE मेन बोला गया है तो JEE मेन वाला ही कंटेंट है, प्लस आ, उसमें जो प्रॉब्लम प्रैक्टिस है वो भी JEE मेन की ही है। उसके बाद बच्चों मैं यहाँ पे वॉरियर बैच की अगर बोलूँ, warrior exclusive phase two is for JEE main as well as advance. इसमें एडवांस का कंटेंट अलग से आपको प्रोवाइड होता है बच्चों। तो यहाँ पे JEE main as well as advance इसमें इंक्लूडेड है। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले ज़्यादातर ड्रॉपर बैचेस जो हैं वो फेल कहाँ कर जाते हैं, स्टूडेंट्स कहाँ गलती करते हैं। देखो यार, सबसे बड़ा रीज़न तो हार्डवर्क ना करना होता है बच्चों की तरफ से। अगर हम हार्डवर्क नहीं करेंगे, कंसिस्टेंसी नहीं मेंटेन करेंगे, डिस्ट्रैक्टेड रहेंगे, तो फिर तो काम नहीं होने वाला। यानी जो गलतियां आपने पहले की थी अगर वही गलतियां अभी भी करोगे तो काम कैसे चलेगा।
किस किस तरह की गलतियां आपसे अभी हुई, पिछले अटेम्प्ट में जो गलतियां हुई, बच्चों कमेंट सेक्शन में सभी के सभी बताएं। और जो इस सेशन को बाद में रिकॉर्डेड फॉर्मेट में देखने वाले हैं वो भी अपनी गलती को स्वीकार करें, क्योंकि जो गलतियां बच्चों आपने पहले की थी वो गलतियां अब आपको मिनिमाइज करनी है। मैं मानता हूं आप सभी धर्मात्मा नहीं है, परमात्मा अभी नहीं है, तो आप सभी हंड्रेड परसेंट चीज़ों को एलिमिनेट नहीं कर सकते, मैं जानता हूं, लेकिन मिनिमाइज तो कर सकते हो, मिनिमाइज तो कर सकते हो ना, क्योंकि फिर पढ़ाई नहीं हो पाएगी ना। एनर्जी को अगर आप लूज करते रहोगे, डिस्ट्रैक्टेड रहोगे, तो जहां पे अपने को फोकस करना है फोकस कर पाओगे क्या? ठीक है, तो आपका हार्डवर्क तो बहुत बहुत ज़रूरी होता है बच्चों। लेकिन उसके अलावा बैचेस के अंदर भी सबसे बड़ा दिक्कत क्या होती है, जो लो क्वालिटी बैचेस हैं, low quality in the sense जहाँ पे डाउट सॉल्विंग प्रॉपर नहीं होता है, जहाँ पे आप टीचर्स से बात ही नहीं कर पाते हो, इंटरेक्शन ही नहीं हो पाता है प्रॉपरली आपका, और पर्सनल गाइडेंस का तो पी भी नहीं होता है। ये सबसे कॉमन गलती होती है, क्योंकि बच्चों के लिए प्लान अलग अलग रिक्वायरमेंट होता है। अब आप सोचिए ना, एक ही बैच में अलग अलग प्रकार के बच्चे हैं, लेकिन उनके लिए प्लानिंग अलग अलग चाहिए होती है ना, तो वो इन बैचेस में कैसे मिलेगी वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा बच्चों। आपको अलग अलग प्लानिंग भी मिलने वाली है यहाँ पे, है ना, क्योंकि बैच अलग अलग नहीं बन सकते हर कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स के लिए, हर तरह के स्टूडेंट्स के लिए, लेकिन उनकी प्लानिंग अगर चेंज कर दी जाए थोड़ी थोड़ी, उसके बेसिस पे बच्चे अपना जो पोटेंशियल है उसको अचीव कर सकते हैं। उसके अलावा अगली प्रॉब्लम क्या होती है, लैक ऑफ मास्टर प्लान। आप सभी ये बात समझ रहे होगे बहुत ही अच्छे से बच्चों कि आ, जो प्लानिंग है ना ड्रॉपर बैचेस की, वो ड्रॉपर के हिसाब से आजकल की नहीं जाती है। लगभग पहले तीन चार महीने तो बहुत ही स्लो स्लो पढ़ाया जाता है और बच्चों को खुश किया जाता है, और बाद में फिर सिलेबस टाइमली कंप्लीट होता ही नहीं है। इवन टीचर्स कहते हैं बहुत बार कि अगले अटेम्प्ट पे फोकस करो, लेकिन आप सभी जानते हो ना बच्चों, जल्दी से बताइए कॉमेंट सेक्शन में कौन सा अटेम्प्ट ज़्यादा मीनिंगफुल होता है, पहले वाला या दूसरे वाला, कौन सा ज़्यादा लकी होता है? जल्दी से बताओ एवरीवन कॉमेंट सेक्शन में। यस, सभी के दिल को पता है, ये बात बहुत ही अच्छे से पता है कि फर्स्ट और सेकंड अटेम्प्ट में जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो कौन सा होता है, फर्स्ट अटेम्प्ट होता है। और अगर हम फर्स्ट अटेम्प्ट में मचाते हैं, बहुत अच्छा करते हैं बच्चों, तो क्या हमारे पास जेईई एडवांस के लिए सिग्निफिकेंट समय है? जो बच्चे जेईई एडवांस के लिए फोकस कर रहे हैं उन सभी के पास उसके बाद तो पूरा फोकस जेईई एडवांस पे कर सकते हो। यानी अगर जेईई मेन का पहला अटेम्प्ट हमने अच्छे से फोड़ दिया तो उसके बाद लगभग चार महीने का अच्छा समय हमें प्रॉपर जेईई एडवांस के लिए मिल सकता है। यानी हमें फर्स्ट अटेम्प्ट को ही क्रैक करना है बच्चों, फर्स्ट अटेम्प्ट में ही हमें अपना बेस्ट देना है। ओके एवरीवन, बात समझ में आ रही है सभी बच्चों को? एवरीवन, तो फर्स्ट अटेम्प्ट में मचाना है क्या? अगले सात महीने आप मुझे देने को तैयार हो क्या? बस सात महीने नहीं, उसके बाद भी, फर्स्ट अटेम्प्ट के बाद भी हम मौत मचाएंगे, पर पहला गोल है हमारा फर्स्ट अटेम्प्ट जेईई मेन में क्रैक करना, अच्छी रैंक लेके आना, फर्स्ट से ही हम अच्छा परसेंटाइल ले आएंगे। तो ये जो मास्टर प्लान है बच्चों, ये हमने स्पेसिफिकली Droppers के हिसाब से अडेप्ट किया है सिलेबस कंप्लीशन का प्लान, ताकि जो बच्चे बेसिक से कवर करना चाहते हैं उनको भी हैम्पर ना हो, उनको भी बेसिक से समझ में आए। यानी बच्चा अगर एवरेज है तो वो भी समझ पाएगा, और जो बच्चा बहुत ही ऑलरेडी 98-99 परसेंटाइल लेके आ चुका है और एडवांस के लिए फोकस कर रहा है अभी, तो उनके लिए भी बहुत मीनिंगफुल कंटेंट मिलने वाला है। चलिए बच्चों अब इससे आगे बात करते हैं। तो यहाँ पे जो मास्टर प्लान है Droppers के लिए, उसका एक ब्रीफ मैं आपके साथ शेयर करूंगा, क्योंकि देखिए बहुत सोच समझ के ये मास्टर प्लान हमने बनाया है। अब पूरा डिटेल यहाँ शेयर नहीं हो सकता है, लेकिन ब्रीफ ग्लिम्स आपको प्लानिंग का मिल जाने वाला है बच्चों। चलिए देखते हैं, प्लानिंग शेयर करते हैं। सबसे पहले सिलेबस कंप्लीशन का जो प्लान है, क्या आप जानना चाहते हैं सभी के सभी बच्चों कि ब्रॉडली मैं आपको आइडिया दूंगा कि सिलेबस कंप्लीशन किस तरीके से होने वाला है, कौन टीचर्स आपको पढ़ाने वाले हैं। बहुत ही अमेजिंग टीचर्स जिनको आप यूट्यूब पे लगातार देखते हैं। ये जो पूरी टीम है बच्चों, ये इतनी हेल्पफुल है ना आप सभी के लिए, और इतनी एक्सपीरियंस है जो हर साल 100 परसेंटाइलर्स जो है वो प्रोड्यूस करती है, हर साल ईयर ऑन ईयर। तो वो टीम आपको इसके अंदर पढ़ाने वाली है। और कुछ बच्चों सरप्राइज ऐसे फैकल्टीज भी हैं जो हमारे साथ जल्द ही जुड़ने वाले हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स में भी, जो आपके लिए सरप्राइज है, अभी मैं रिवील नहीं करने वाला, along with the current teachers, जो अभी के टीचर्स हैं वो तो है ही। तो बुल्स आई प्लान अगर मैं बात करूं सिलेबस कंप्लीशन का बच्चों, तो ये टेंटेटिव प्लान यहाँ पे शेयर आपके लिए किया हुआ है। This is the tentative plan for all of you, है ना बच्चों। और ये जो पर्टिकुलर टेंटेटिव प्लान है, अब यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे ओवरऑल कैसे इसको डील करने वाले हैं ये मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। पर ये जो शेड्यूल एंड प्लानर है ये मैंने ऑलरेडी ATP स्टार वेबसाइट और ऐप से आप डाउनलोड कर सकते हो बच्चों। ये हमने स्टार बैचेस सेक्शन में वॉरियर एकलव्य में डाला हुआ है, ठीक है। वॉरियर में एडिशनली एडवांस्ड के लेक्चर्स भी मिलेंगे, तो इसके अलावा भी उसके अंदर लेक्चर्स मिलने वाले हैं। ओके बच्चों, तो लेक्चर प्लान इस तरीके से बनाया हुआ है। आप सभी जानते हो कि बच्चों कुछ हाई वेटेज टॉपिक्स होते हैं, क्या आपको पता है? कुछ हाई वेटेज टॉपिक्स होते हैं जिनको कोचिंग्स में इन जनरल बहुत लास्ट में कराया जाता है, जिनसे क्वेश्चन आता ही है। जैसे कि फिजिक्स में अगर मैं बात करूं तो हमारा जो ये हमारा होता है फॉर एग्जांपल सेमीकंडक्टर हो गया, जो हमारा प्रिंसिपल ऑफ कम्युनिकेशंस हो गया, कम्युनिकेशन हो गया, इस सबसे क्वेश्चन आता है कि नहीं आता? बताओ सभी जल्दी से। यस एवरीवन। तो कुछ हाई वेटेज चैप्टर्स होते हैं जो अगर बच्चा पहले से ही कर ले तो मौज हो जाती है, यानी उसके ये मान लीजिए वो क्वेश्चन आने के बहुत हाई चांस होते हैं, तो उसका स्कोर काफी हाई बढ़ता है। सिमिलरली मैथमेटिक्स में भी इस तरह के टॉपिक्स हैं। जैसे मैथमेटिक्स में आप सभी जानते हो कि रीजनिंग से या फॉर एग्जांपल एमओडी से या फॉर एग्जांपल सेट रिलेशन से क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत हाई होते हैं। सिमिलरली अगर हम केमिस्ट्री की बात करें तो हमारा जो ये केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ हो गया, या फॉर एग्जांपल एनवायरमेंटल केमिस्ट्री हो गया, इन सब पार्ट का काफी हाई वेटेज होता है। क्या आप सभी इस बात को जानते हैं बच्चों? तो ये सब पार्ट आपको पहले ही, काफी चीजें आपको पहले ही करा दी जाएंगी, यानी पहले दो से तीन महीने में ही बच्चों आपको हाई वेटेज चैप्टर्स जो हैं वो साथ साथ में करा दिए जाएंगे। तो हमने उस तरह के चैप्टर्स को हमने पैरेलल लेक्चर्स का नाम दिया है, यानी उनके लेक्चर्स भी आपको साथ साथ मिल जाएंगे, ताकि नहीं तो क्या होता है कि अगर हम पूरे सीक्वेंस में ही पूरा का पूरा चलेंगे तो ये चैप्टर्स के लिए अंत में हमें समय नहीं मिलता है। तो ब्रॉडली ये जो प्लानिंग है ये आपके लिए हमने बहुत सोच समझ के बनाई है बच्चों। अब उसके बाद बुल्जाई प्लान के बाद मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ, अच्छा आप सभी के जो भी क्वेश्चन एंड आंसर है वो मैं आपको इस सेशन के एंड में आपके सारी क्वेरीज को रिजॉल्व करने वाला हूँ बच्चों। एंड जो जो स्टूडेंट सेशन में आता जा रहा है, लाइक्स में कमी नहीं होनी चाहिए। यस, तो बच्चों सभी का जोश बरकरार है। यस, अभी से सो तो नहीं गए? अरे भाई हमें जागे रहना है अगले जेई एडवांस तक, जेई एडवांस 2024 तक। लेकिन याद रखिए मेरे फादर हमेशा बोलते हैं जोश में होश भी बहुत ज़रूरी है। तो आपके जोश को होश देने के लिए, यानी आपके जोश को, आपकी हार्डवर्क को, एनर्जी को सही डायरेक्शन में चैनलाइज करने के लिए हम लोग, मैं हूं आप सभी के साथ इस पूरी जर्नी में। मैं आप सभी को पर्सनल मेंटरशिप देने वाला हूं सभी बच्चों को। यस एवरीवन, ओके बच्चों, तो यहाँ पे सिलेबस कंप्लीशन आपका दिसंबर तक हो जाएगा एंड ढंग से हो जाएगा, तरीके से होगा। ओके बच्चों, अब उसके बाद मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि यहाँ पे टीचिंग मेथोडोलॉजी जो है वो काफ़ी स्पेशल है, क्योंकि Droppers की नीड जो होती है वो डिफरेंट होती है। Droppers की नीड के हिसाब से अगर हम देखें बच्चों तो हमने यहाँ पे प्रैक्टिस एंड रिवीजन पे बहुत ही ध्यान दिया है, यानी खास तौर पे प्रॉब्लम प्रैक्टिस पे बहुत ध्यान दिया है। तो आपको थ्योरी भी कराई जाएगी लेकिन प्रॉब्लम प्रैक्टिस भी भरपूर कराई जाएगी। तो पढ़ाई जाएंगे तो बेसिक से, लेकिन अब प्रॉब्लम प्रैक्टिस की अगर बात करें तो इसमें आप सभी को शायद ये बात पता होगी बच्चों, सीपीपी का फुल फॉर्म आपको पता है क्या? कमेंट सेक्शन में बताइए सभी के सभी बच्चों। Do you know about CPPs? Full form पता है क्या? यस, ये हम लोगों ने ही कंसेप्ट इंट्रोड्यूस किया था जिससे ये मान लीजिए Droppers को बहुत ही हेल्प मिलता है। बच्चों सीपीपीज का मतलब होता है क्लासरूम प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स। अब होता क्या है, इसका बेनिफिट क्या होता है, क्लास के दौरान जब लेक्चर्स के दौरान आपको बहुत सारे एमसीक्यूज कराए जाते हैं डिफरेंट कैटेगरीज के, जैसे कि पीवाईक्यूज कराए जाते हैं या पीवाईक्यूज के साथ साथ एसोसिएटेड एमसीक्यू। तो भाई ऐसे केस में ना आपका जो प्रैक्टिस है वो क्लास में ही इतना अच्छा हो जाता है कि घर पे सवाल आपसे बन जाता है। क्योंकि क्लास में अगर आप एवरीडे बहुत ही हाई क्वालिटी क्वेश्चंस करोगे तो घर पे आप ही बताओ प्रॉब्लम सॉल्विंग कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे? आप ही बताओ, कॉन्फिडेंस आएगा कि नहीं आएगा? What do you think about this? तो बच्चों सीपीपीज की हेल्प से, सीपीपीज की हेल्प से आप हर कैटेगरी के क्वेश्चन, क्योंकि बहुत ही वेल डिजाइंड कंटेंट है ये, जिसे एक सैंपल यहाँ पे दिखा रखा है आप सभी को एकलव्य वॉरियर बैच का, जो एनएलएम का हमारा एक सीपीपी है, वन ऑफ द सीपीपी है बच्चों, राइट, जिसमें वेरियस कैटेगरी के एमसीक्यू करते हो। तो क्लास में जब हम एमसीक्यू करते हैं ना अलॉन्ग विद नॉर्मल इलस्ट्रेशंस, तो उससे हमारा क्लास में ही कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है। बच्चों खेल ना कॉन्फिडेंस का है, मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ खेल किस चीज़ का है, कॉन्फिडेंस का है। और ये आप सभी में कॉन्फिडेंस तभी आएगा जब टीचिंग मेथोडोलॉजी सही होगी। ओके बच्चों, तो ये इस तरीके से बनाई गई है कि अगर आप इससे, इसके साथ हार्डवर्क करते हैं तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ने ही वाला है, है ना। अब उसके बाद सीपीपीज के अलावा आपको बहुत सारे कई बार क्वेश्चन बैंक्स भी मिलते हैं, डीपीपीज भी मिलती हैं, तो इतना मटेरियल मिलता है कि that is good enough for you. इतने सारे सवाल मिलते हैं कि that is good enough for you. उसके अलावा करने को बच्चा बस अगर चैप्टर वाइज पीवाईक्यू कर ले इस समय पे तो that would be more than enough. तो ATP star kota का जो मटेरियल है बच्चों along with chapter wise PYQ आप सभी अगर कर लेते हैं तो that will be good enough for you. Okay बच्चों, अब मास्टर क्वेश्चन बैंक, डीपीपीज, अब उसके बाद आप सभी की इंपॉर्टेंट बात आती है, वो होती है टेस्ट सीरीज। बच्चों टेस्ट सीरीज का बहुत बड़ा रोल होता है। टेस्ट सीरीज आप सभी का जो बैच है उस बैच से रिलेटेड टेस्ट तो होते ही होते हैं, पीरियोडिकली आपके टेस्ट होते रहते हैं, तो आपको बहुत सारे इसके अंदर चैप्टर वाइज टेस्ट, मतलब पूरा चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज भी मिलने वाली है। आपको जो ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज होती है बच्चों ATP star kota की, नाम जानते हो क्या उसका सभी के सभी बच्चे? ये जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए ऑल ऑफ यू। एओटीएस, उसको बोला जाता है AOTS, that is ATP online test series, वो, वो भी आपको मिलने वाली है। तो फुल लेंथ टेस्ट भी आपके बहुत सारे होने वाले हैं, JEE main as well as JEE advance के। एडवांस के होंगे वॉरियर बैच वालों के लिए और जेईई मेन के तो दोनों बैचेस के लिए रहेंगे। तो बच्चों यहाँ पे आपको बहुत सारे टेस्ट मिलने वाले हैं। अब यहाँ पे मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि भाई आपको जो टीम पढ़ाने वाली है आप सभी ऑलरेडी जानते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर केमिस्ट्री की बात करें तो as you deserve the best teachers, तो I will be teaching you, I along with Mohit sir will be teaching you in this batch. हम लोग आपको पढ़ाने वाले हैं, मिलके पढ़ाने वाले हैं और आपको बहुत बहुत मजा आने वाला है। आप सभी आ, जानते ही होंगे ऑलरेडी मेरे बारे में, yes all of you know it already that I been teaching since last like so so many years and I was H O D at Bansal classes as well and बहुत सारी बातें हैं आप सभी ऑलरेडी जानते हैं, राइट। अब उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे हमारे बहुत ही अमेजिंग मैथमेटिशियन की अगर हम बात करें तो हमारे Amit Mahala sir, the legendary teacher, जिनके पढ़ाए हुए बहुत सारे स्टूडेंट लगातार 100 परसेंटाइल मारते हैं, प्लस एडवांस के अंदर भी टॉप 100 में रैंक लेकर आते हैं। बहुत ही अमेजिंग फैकल्टी है, मैथमेटिक्स का नॉलेज इनका बहुत ही ऑसम है। यस अमित सर ओपी लिखिए सभी सभी कमेंट सेक्शन में, जो जो अमित सर के फैन है जल्दी से लिखिए कमेंट सेक्शन में अमित सर ओपी। उसके अलावा सूर्यभान सिंह राजपूत सर, सूर्य सर, सभी के सभी सूर्य सर बोलते हैं एंड बच्चों के फेवरेट हैं, चहेते हैं, and not just for physics, physics के तो ये मैजिशियन है ही, इनके भी पढ़ाए हुए स्टूडेंट जो हैं बच्चों हर साल ये मान लीजिए 100 परसेंटाइल लेके आ रहे हैं और बच्चे इतना प्यार करते हैं इनसे क्योंकि ये बच्चों से बहुत प्यार करते हैं। किसी भी बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं आती, फिजिक्स में तो छोड़िए प्रॉब्लम आती है, उसके अलावा कोई और प्रॉब्लम भी अगर वो जिंदगी में फेस करते हैं किसी भी तरह का, तो Surya sir is there for you. Surya sir the legendary मतलब physics teacher is there for you. Okay बच्चों, तो सूर्य सर ओपी लिखिए, जो भी बच्चे सूर्य सर के फैन हैं, everybody just write Surya sir OP, everyone. Yes बच्चों, जानते हैं सूर्य सर को already, he is from triple I T, triple I T से हैं और हर साल बहुत ही ATP star kota से भी बहुत सालों से अब जुड़े हैं and he is an amazing faculty. Along with that Mohit sir, Mohit sir Bansal classes में पढ़ाते थे और बहुत ही young and dynamic amazing faculty है। He has more than 5 years of experience. And now the next thing is बच्चों आप सभी के लिए कुछ सरप्राइजेस भी हैं। Are you ready for surprises? लेकिन ये सरप्राइजेस रिवील अभी नहीं होंगे, तो इसलिए बस get ready, a very highly amazing highly energetic faculty of physics, तो बहुत ही अमेजिंग, मतलब लाइक इंडिया की one of the best faculty will be joining us in physics as well, वो भी आपको पढ़ाने वाले हैं। अलॉन्ग विद केमिस्ट्री में भी बहुत अमेजिंग फैकल्टी आपसे जुड़ने वाले हैं इस बैच में। एंड मैथमेटिक्स में मेरे ही बैचमेट हैं आईआईटी रुड़की के, one more IITian will be part of the team very soon. Yes बच्चों, तो बहुत अमेजिंग टीम आपको इसके अंदर बैच के अंदर मिलने वाली है। अब उसके बाद अगली चीज मैं आप सभी को बता देता हूं। आप सभी जानते हैं कि जेईई मेन का पहला अटेम्प्ट हो जाने के बाद भी काफी समय रहता है एडवांस के लिए भी एंड जेईई मेन के लिए भी अगले अटेम्प्ट के लिए। तो उसके लिए आप सभी को revision and problem solving crash course जो है जेईई मेन वाले स्टूडेंट्स को, यानी एकलव्य बैच वालों को जेईई मेन का क्रैश कोर्स मिलेगा एंड एडवांस वालों को एडवांस का क्रैश कोर्स मिलने वाला है बच्चों। तो यानी ये जो पर्टिकुलर आप जानते हो as ATP star kota is very well known for their crash courses. जानते हो क्या क्रैश कोर्सेज के नाम? यस बच्चों, जानते हो क्या? RBC, rank boosting course, RCC बहुत ही पॉपुलर है। यस, बच्चों को बड़ा पसंद है। तो ये आपको इस बैच के साथ मिलने वाला है। चलो बच्चों, अब इससे आगे मैं बता देता हूं आप सभी को। अब बात आती है मेंटरशिप एंड गाइडेंस की। तो इसका मैं ग्लिम्स आप सभी को देना चाहता हूं कि आप जानना चाहते हैं किस तरीके से गाइडेंस मिलती है। सबसे पहली बात, सबसे जो अच्छी बात है, देखिए लगातार लाइव सेशंस होते रहते हैं। जैसे इन बैचेस के अंदर आपको जो लेक्चर्स हैं वो तो मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है, आपको लेक्चर्स तो एवरीडे मिलेंगे। इन जनरल आपको तीन से चार लेक्चर्स एवरीडे मिलने वाले हैं, लेकिन उसके अलावा भी आपके लाइव सेशंस भी होंगे। तो शेड्यूल के हिसाब से आपको लेक्चर्स मिलेंगे, जिससे आपको बहुत अमेजिंग कंटेंट कम समय में मिल जाएगा। तो ये जो शेड्यूल्ड लेक्चर्स हैं उनका बेनिफिट होगा। लेकिन आप जानते हो बच्चों, लाइव सेशंस भी बहुत जरूरी होते हैं, क्योंकि लाइव सेशन से you know teacher से इंटरेक्शन होता है, डाउट सॉल्विंग हमारी होती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक्स अपने को पता लगती है, टीचर्स से कनेक्शन बनता है। तो लाइव सेशंस भी आपके लगातार होते हैं। तो बच्चों एक तो मैं वीकली गाइडेंस सेशन लेता हूं सभी बच्चों का, है ना। तो उस वीकली गाइडेंस सेशन में हर बच्चा मुझसे पर्सनली भी बात कर सकता है और जो भी उसकी शंकाएं हैं, जिस भी चीज़ से उसको गाइडेंस चाहिए वो मिल सकती है। उसके अलावा अगर मैं आप सभी को बताऊं तो बाकी टीचर्स के भी सब्जेक्ट वाइज गाइडेंस सेशन भी होते हैं, प्लस लाइव सेशंस भी लगातार चलते रहते हैं, है ना। तो हर टीचर के साथ आप सभी कनेक्ट में रहने वाले हो इस पूरी जर्नी में, जो आपके मोटिवेशन के लिए बेहद ज़रूरी होता है। खासतौर पर ऑनलाइन पढ़ाई करते हुए इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। कौन कौन इस बात से एग्री करता है कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अब यहाँ पे बच्चों, जैसे मैं आप सभी को बताने वाला था कि अब बात आती है कि कस्टमाइज प्लानिंग। देखिए हर स्टूडेंट की नीड अलग-अलग होती है, ठीक है। कोई स्टूडेंट बिल्कुल बेसिक से पूरा सिलेबस कवर करना होता है, किसी स्टूडेंट को लेकिन लगभग 40% में ही थ्योरी करनी है, बाकी सब में रिवीजन एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग पे ही फोकस करना है। इसी बेसिस पे ये प्लानिंग का एक सैंपल है। This is a sample of a planning, this is not the exact planning for your batch, है ना। तो इसको मैं एक्सप्लेन नहीं करने वाला, लेकिन आपको मैं बताने वाला हूं कि we have made planning for various students. तो वो प्लानिंग आपको मिलेगी जिससे depending on your preparation level right now आपको सही गाइडेंस मिल जाएगी, और उस प्लान को जब आप फॉलो करेंगे तो आपको बेस्ट रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। चलिए बच्चों, अब इससे आगे मैं आपको बता देता हूं।
Now the point is how to enroll, कहाँ से एनरोल करना है और बैच का फी डिटेल्स सब आपके साथ शेयर करता हूं। तो बच्चों आर यू एक्साइटेड एवरीवन? बच्चों हाउस द जोश, जल्दी से कमेंट सेक्शन में सभी के सभी बताइए, क्योंकि होपिंग दैट इस जर्नी में जो हमारा जोश है आपका जोश हमसे भी टेन टाइम्स होना चाहिए, क्योंकि आपके हार्ड वर्क के साथ जब हमारा जो गाइडेंस है वो मिल जाएगा तो वी कैन डू एनीथिंग, है ना बच्चों। तो एनरोल करने के लिए गो टू ATP स्टार ऐप और वेबसाइट, वेबसाइट या ऐप पे जाइए एंड लॉग इन करिए। लॉग इन करके बच्चों go to star batches section, कहाँ जाना है? स्टार बैचेस सेक्शन में जाना है, ठीक है। अब यहाँ पे स्टार बैचेस सेक्शन में जाके आप सभी वॉरियर एक्सक्लूसिव फेज टू पे या एकलव्य एक्सक्लूसिव फेज टू पे क्लिक करेंगे, एक्सप्लोर पे क्लिक करेंगे। वहां पे जाने के बाद बच्चों यहाँ पे जब आप जाएंगे तो एनरोल नाउ का ऑप्शन आएगा। एनरोल नाउ का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है सभी बच्चों को, यहां से आप एनरोल कर सकते हैं। अब बच्चों मैं एक दो चीजें आपको और बताने वाला हूं। पर्सनल गाइडेंस किस तरह से मैं लेता हूं बच्चों के सेशंस, वो यहाँ पे आपको दिखा रखा है बच्चों, और मेरे अलावा बाकी टीचर्स भी सेशन लेते हैं लगातार। तो ऐसी पर्सनल अटेंशन एंड गाइडेंस आप सभी को जो यहाँ मिलने वाली है, that is the main you know USP, that is the main thing जो आपको इस समय बहुत हेल्प करने वाली है। आपके जो डाउट सॉल्विंग फैसिलिटी है, बहुत ही अमेजिंग डाउट सॉल्विंग फैसिलिटी है। As batch strength is limited, limited students होते हैं, तो लाइव डाउट सॉल्विंग सेशंस होते हैं जिसमें आप टीचर्स से गाइडेंस भी लेते हो, प्लस आपके डाउट्स भी सॉल्व होते हैं, और बहुत बार लाइव प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशंस भी आपके लिए बच्चों लिए जाते हैं। अब तो आई थिंक आप सभी को ये बात ऑलरेडी पता लग गई है। यस बच्चों, so hoping that you all understood all the points. अब आप जानना चाह रहे होगे कि सर फीस स्ट्रक्चर क्या है। यस, जानना चाहते हो सभी के सभी? तो जैसे कि मैंने आप सभी को बताया था कि ये सस्ता बिल्कुल नहीं है, लेकिन सबसे अच्छा है, and considering the facilities which we provide, उसके हिसाब से it's amazing value for money, क्योंकि आपका करियर जो है उससे बड़ी चीज़ कुछ नहीं होती है। अगर आप अभी इस साल की मेहनत के बाद सही गाइडेंस से आपकी रैंक अगर फॉर एग्जाम्पल पाँच हज़ार बेटर आती है या दस हज़ार बेटर आती है, तो समझ जाइए आपके कॉलेज का कितना बड़ा अपग्रेड आपका हो जाएगा। यस, सो बच्चों यहाँ पे जो फी स्ट्रक्चर है हमारा ऑनलाइन बैच का, वॉरियर एंड एकलव्य का, वो यहाँ पे मेंशन्ड है। बैच हमारा नाइन्थ ऑफ मई से स्टार्ट हो रहा है, दोनों ही बैचेस नाइन्थ ऑफ मई से स्टार्ट हो स्टार्ट हो रहे हैं। यहाँ पे एक स्पेशल कोड मैं आप सभी को देने वाला हूँ जिससे आपको एक स्पेशल फी बेनिफिट मिलेगा। ये लिमिटेड स्टूडेंट्स के लिए है, तो जितना जल्दी आप एनरोल करेंगे, यानी जितना जल्दी आप एनरोल करेंगे उतना आपको बेनिफिट होगा, क्योंकि ये कोड कब लैप्स हो जाएगा मैं कुछ कह नहीं सकता। तो the code is star twenty four, code is star twenty four. जहां आप एनरोल करने जाएंगे वहीं पे पे नाउ के आसपास कोड लगाने का ऑप्शन आएगा, तो वहां कोड लगाएंगे तो आपको एक स्पेशल फी बेनिफिट मिलेगा बच्चों। ओके, और ये अर्ली बर्ड यानी शुरुआत के स्टूडेंट्स के लिए एप्लीकेबल है। आ, यहाँ पे अब दो तरह का सब्सक्रिप्शन है, one is star, other is standard.
देखिए स्टार में क्या एडिशनल है ये मैं आपको बताना चाहता हूं। तो जिस भी बच्चे को उसकी जरूरत फील होती है they can go for star, otherwise you can go for standard depending on what you want. Okay बच्चों, तो आप जानना चाहते हो स्टार में क्या डिफरेंट है? देखिए बच्चों, स्टार में there are two fundamental things which are additionally available in star batch. पहला चीज जो स्टार में अवेलेबल है वो ये है बच्चों कि वहां पे इस पूरी जर्नी में ऑन कॉल फैसिलिटी अवेलेबल है with the faculties. Office timings में जो नॉर्मली 10 से लेके 7 तक रहता है, उस समय के दौरान ऑन कॉल फैसिलिटी है टीचर्स के द्वारा, टीचर्स के साथ इस पूरी जर्नी में। यानी अगर आपको फॉर एग्जांपल मुझसे बात करनी है, मुझसे डायरेक्टली पर्सनली बात करनी है, फ़ोन पे बात करनी है और गाइडेंस लेनी है, या फॉर एग्जांपल आपको सूर्य सर से गाइडेंस लेनी है, कोई डाउट भी पूछना है उनसे, है ना, कोई पर्टिकुलर कंसेप्चुअल डाउट होते हैं कई बार, होते नहीं अपने, जैसे कि मान लो केमिस्ट्री में कोई डाउट आया कंसेप्चुअल, लेकिन फॉर एग्जांपल क्लियर नहीं हो पा रहा है, तो सर की हेल्प ले ली फॉर एग्जांपल, राइट। तो ये ऑन कॉल फैसिलिटी आप सभी को इस पूरी जर्नी में मिलने वाली है, ठीक है। उसके बाद सेकंड जो चीज़ है वो है बच्चों जो स्टडी मटेरियल है, जैसे कि फॉर एग्जांपल क्वेश्चन बैंक हो गया, डीपीपीज वगैरह हो गई। तो ये बच्चों क्वेश्चन बैंक आपको हार्ड कॉपी में और ये सारा मटेरियल जो है ये आपको घर पे मिलता है, ये आपके घर पे भेजा जाता है। ओके बच्चों, तो उसके अलावा बच्चों को स्टूडेंट किट भी मिलती है। There is a special student kit जो ATP STAR kota ने डिजाइन की है बच्चों के लिए, ऑनलाइन स्टूडेंट्स की पढ़ाई के लिए, तो वो आप सभी को इसमें मिलने वाली है। अंडरस्टूड? तो ये स्टार सब्सक्रिप्शन का एक्स्ट्रा बेनिफिट है एडिशनल। बाकी सारी फैसिलिटी स्टार स्टैंडर्ड दोनों में अवेलेबल है, है ना। वीकली गाइडेंस सेशन हो गए, डाउट सॉल्विंग हो गया, सब फैसिलिटीज यहाँ भी हैं। अगेन मैं सभी बच्चों को रिपीट करना चाहूंगा कि there are two facilities which are additionally available, only two facilities, and that is on call facility with the faculty members, and along with that आप सभी को हार्ड कॉपी भी जो है वो भी मिलने वाली है। तो बच्चों hoping that all the doubts are clear, सारे के सारे डाउट्स आप सभी के क्लियर होंगे and you are ready to rock in the Eklavya and warrior batch.